हेलो दोस्तों, Gate Smashers में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं शिफ्ट इंस्ट्रक्शंस। जैसा कि डेटा Manipulation में हमने पहले डिस्कस किया अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शंस के बारे में, then logical instructions के बारे में। Now we are going to discuss the shift instructions. तो अगर हम बात करें शिफ्ट इंस्ट्रक्शंस हम जनरली कब यूज करते हैं, रजिस्टर्स के अंदर जब हम ऑपरेंड को लोड करते हैं, डेटा को लोड करते हैं, तो वहां पे मुझे बिट्स को या तो लेफ्ट की तरफ या राइट की तरफ, या तो लेफ्ट की तरफ या फिर राइट की तरफ मुझे उनको क्या करना पड़ता है, शिफ्ट करना पड़ता है। तो लेफ्ट और राइट तो है ही इंपॉर्टेंट, लेकिन उसके अलावा हमारे पास यहाँ पे है कि लॉजिकल करना है या अर्थमेटिक करना है या rotate left right करना है या rotate right through carry करना है या rotate left through carry करना है। तो ये मेजर हमारे पास शिफ्ट इंस्ट्रक्शंस हैं। तो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। सबसे पहले हमारे पास है Logical Shift Left. तो let's say कि हमारे पास गिवन है एक रजिस्टर और रजिस्टर है eight bit, one two three four five six seven, और उसमें डेटा है let's say zero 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 one zero one zero. Means मैंने ऑपरेंड को लोड किया और ऑपरेंड में हमारे पास डेटा है zero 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 one zero one zero. Eight bit register में हमारे पास ये डेटा आ गया। अब सबसे पहले हमने क्या करना है, logical shift left. Logical shift left का सिंपल सा फंडा है कि आपको एक एक करके बिट को क्या करना है, लेफ्ट की तरफ मूव करना है। तो जैसे कि अगर हम बात करें, सबसे पहले ये जो एम एस बी है इसको हम लेफ्ट की तरफ मूव करेंगे, लेफ्ट साइड की तरफ मूव करेंगे तो ये क्या होगा, ये इस रजिस्टर से बाहर हो जाएगी। मतलब ये रजिस्टर से बाहर होने का मतलब है ये रजिस्टर से गई। तो यानी अगर हम बात करें इस पोजीशन की, तो इस पोजीशन पे क्या आएगा, इसको हम दोबारा बना के देख लेते हैं। तो देखो ये वाली बिट तो यहां से बाहर चली गई, अब ये वाली बिट यहां पे आ गई, that is zero, ये वाली बिट यहां पे आ गई जीरो, ये वाली बिट यहां पे आ गई जीरो, ये आ गई यहां पे वन, ये आ गई जीरो, ये आ गई वन और ये आ गई यहाँ पे जीरो। तो ऑब्वियसली यहाँ पे एट बिट रजिस्टर है, तो एट बिट्स में से हमारी सेवन बिट जो है वो यहाँ पे आ गई है, एक बिट रजिस्टर से बाहर चली गई। तो यानी ये क्या बन गया, यहाँ पे जो एक पोजीशन खाली है इसकी जगह हम क्या पुट कर देंगे, जीरो। सिंपली इंसर्ट कर दो यहाँ पे जीरो। अब ये बेसिकली क्या डिनोट कर रहा है, अगर हम बात करें ये जो लेफ्ट शिफ्ट है, लेफ्ट शिफ्ट जनरली डिनोट करता है मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू। जैसे कि अगर हम बात करें वन जीरो वन जीरो, इसको अगर आप बाइनरी में कन्वर्ट करो डेसिमल में तो ये क्या बनेगा टेन, और अगर आप इसको कन्वर्ट करोगे तो क्या बनेगा ट्वेंटी। तो यानी ये मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू। और अगर हम बात करें शिफ्ट राइट की, तो शिफ्ट राइट का फंडा बिल्कुल सिंपल है, हमने करना क्या है, एक एक करके बिट को राइट में। तो राइट में करने का मतलब है कि ये जो ये वाली बिट है, जो एल एस बी है, वो क्या हो जाएगी, यहां से बाहर हो जाएगी। तो यानी ये वाली जो बिट है ये कहां पे आ जाएगी, यहां पे आ जाएगी। फिर ये वाली बिट यहां पे आ गई, वन यहां पे आ गया, जीरो यहां पे आ गई, जीरो यहां पे आ गई, जीरो यहां पे आ गई और ये वाली जीरो यहां पे आ गई। तो मतलब लास्ट में हमारे पास क्या बची पोजीशन, ये वाली पोजीशन जो है वो खाली बचेगी, क्योंकि ये जब लेफ्ट करेंगे तो ये वाली पोजीशन है, अब जब राइट में कर रहे हैं तो हमारे पास जो एम एस बी है वो बच जाएगी। तो एम एस बी में सिंपली क्या पुट करना है आपको, जीरो जो है यहाँ पे पुट कर देना है। तो ये क्या बन गया, अगर हम इसको देखो तो ये बन गया आपका Shift right का मतलब यहाँ पे क्या है, डिवीजन, डिवाइड बाय टू। ये देखो ये क्या था, टेन था, ये बन गया फाइव। अगर आप इसको कन्वर्ट करो डेसिमल में तो क्या बन गया, फाइव बन गया। तो यानी ये क्या बन गया यहाँ पे, divide by two. So this is how we do the left and right. Next आता है अर्थमेटिक। अर्थमेटिक का फंडा यहाँ पे क्या है, अर्थमेटिक में हम जनरली यूज करते हैं साइंड नंबर्स को, जो टूज कॉम्प्लीमेंट नंबर्स हैं उनको हम यूज करते हैं यहाँ पे अर्थमेटिक में। तो अर्थमेटिक shift right का अगर हम देखें, लेट से हमारे पास डेटा है, अगेन एट बिट रजिस्टर है और उसमें डेटा है one zero one zero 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 one one, कुछ भी डेटा यहाँ पे ले सकते हो। तो यहाँ पे अगर हम बात करें अर्थमेटिक shift right, तो shift right का फंडा क्या है कि हमें सिंपली जैसे हमने यहाँ पे राइट किया ऐसे यहाँ पे राइट करना है। लेकिन अर्थमेटिक का फंडा क्या है कि ये जो साइंड नंबर है, साइन नंबर मींस जो एम एस बी बिट है वो क्या शो कर रही है, साइन, इस पूरे का साइन। यहां पे हमने कोई साइन का कंसीडरेशन नहीं किया, लेकिन यहां पे जो एम एस बी बिट है वो कर रही है साइन को, तो यानी उस साइन को आपको चेंज नहीं करना। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे राइट के केस में। तो अगर आप इसको करोगे अर्थमेटिक shift right, तो देखो ये क्या बनेगा, ये वाला वन तो क्या हो गया, बाहर हो गया यहां से। नेक्स्ट क्या होगा, ये वाला वन यहां पे आ गया, ये वाली जीरो यहां पे आ गई, ये वाली जीरो यहां पे आ गई, ये वाली जीरो यहां पे आ गई, ये वाला वन यहां पे आ गया, ये वाली जीरो यहां पे आ गई। सिंपली ये वाला वन हमने बाहर निकाल दिया क्योंकि ये राइट होने के बाद यहां से निकल जाएगा। तो बाकी सारी बिट्स को हमने एज it is put कर दिया आगे करके, लेकिन ये वन को हमने क्या करना है, एज it is यहां पे रखना है, because number का जो साइन है प्लस या नेगेटिव उसको हमने चेंज नहीं करना, उसको वन का वन ही रखना है। तो यहां पे क्वेश्चन आता है कि ये वाला जो स्पेस है इसमें क्या भरेंगे, इसमें हम इसी साइन को क्या कर देंगे, कॉपी कर देंगे, इसी साइन को कॉपी कर देंगे। मतलब वन है तो यहां पे भी क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब एक कई बार क्या होता है कि आपको दो बार भी बोल सकते हैं, मतलब काउंट जो है वो टू भी हो सकता है कि दो बार shift right करो या तीन बार shift right करो। तो सिंपल है, आपको अगर एक बार आ गया तो आप इसको दो बार भी कर सकते हो। Let's say अगर इसी को हमने दोबारा फिर करना है, एक बार हमने अर्थमेटिक shift right किया, एक बार फिर अगर इसको करते हैं तो बिल्कुल सेम फंडा आपको दोबारा से लेना है। यहाँ पे ये वाला वन क्या हो गया, यहां से बाहर चला गया, तो ये जीरो यहां पे आ गई, ये वाली जीरो यहां पे आ गई, ये वाली जीरो यहां पे आ गई, ये वाला वन यहां पे आ गया, ये वाली जीरो यहां पे आ गई। अब यहां पे ये वाला वन जो है वो यहां पे आ गया सिंपली, और यहां पे हमने क्या करना है, वन को एज it is copy कर देना है जो एम एस बी बिट को, क्योंकि एम एस बी बिट शो कर रही है यहां पे साइन, तो उसको कॉपी कर दो और उसी को यहां पे कॉपी कर दो एज it is simply, उसी को हमने यहाँ पे कॉपी कर दिया जो पोजीशन खाली थी। तो यानी कहने का मतलब है जब हम अर्थमेटिक shift right करते हैं तो जो साइन है वो चेंज नहीं होता, साइन जो है वो एज it is वही रहता है। अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव नंबर, नेगेटिव जनरली हम यूज करते हैं नेगेटिव के लिए, तो नेगेटिव नंबर जो है वो एज it is बना रहेगा। तो ये this is what the Arithmetic shift right. Next arithmetic shift left. Shift left जो है वो Logical Shift Left की तरह ही है। सिंपली जैसे अगर हमारे पास यही डेटा है zero one zero one zero, simple सा अगर हम डेटा लेते हैं कुछ, तो अर्थमेटिक Shift Left का फंडा भी सेम ही है जैसे हम Logical Shift Left में करते हैं। यानी आपको ये वाली जीरो बाहर चली जाएगी, ये वन यहाँ पे आ जाएगा, ये जीरो यहाँ पे आ जाएगी, ये वन यहाँ पे आ जाएगा, ये जीरो यहाँ पे आ जाएगी, और जो जगह बची है वहां पे आप क्या कर दोगे, जीरो को पुट कर दोगे। सिंपल। तो यानी इन दोनों के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है, ये बिल्कुल सेम है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है कि अर्थमेटिक Shift Right में हमें साइन का याद रखना है। तो यानी कुल मिला के आपके पास इंस्ट्रक्शन बनी वन टू एंड थ्री, क्योंकि ये दो तो हमारे पास सेम ही है, लॉजिकल और अर्थमेटिक Shift Left तो दोनों की सेम ही है। तो जनरली हमारे पास जो कंप्यूटर में हम दोनों में से कोई भी एक यूज करते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इनका जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, हमेशा सेम। Then आता है हमारे पास rotate right and rotate left. Rotate right and rotate left का फंडा क्या है, अगेन वेरी सिंपल। यहां पे हमने जो बिट हम बाहर फेंक रहे थे, ये जो बिट हमने बाहर इसको वेस्ट कर दिया, उसको वेस्ट नहीं करना, उसको हमने घुमा के यूज करना है। इसी डेटा के ऊपर हम क्या कर रहे हैं अब, rotate right. तो rotate right का फंडा क्या है, सिंपल हमारे पास यहाँ पे करना क्या है हमने, rotate right. जैसे कि हम नॉर्मल राइट ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं शिफ्ट राइट, तो वही मतलब ये जीरो यहाँ पे आ गई, ये जीरो यहाँ पे, ये जीरो यहाँ पे, ये वन यहाँ पे, ये जीरो यहाँ पे, ये वन यहाँ पे, ये जीरो यहाँ पे। सिंपल जैसे हमने पहले राइट किया। अब यहाँ पे हम जो नॉर्मल शिफ्ट था, जो हम लॉजिकल वाले में हम सिंपल यहाँ पे जीरो पुट कर देते थे, बट अब करना क्या है, जो लास्ट वाली हमारी बिट है यहाँ पे, कौन सी बिट है, जीरो, ये वाली बिट यहाँ पे आ जाएगी। मतलब कहने का कि जो लास्ट वाली बिट हम उसको पहले वेस्ट कर देते थे, उसको बाहर फेंक देते थे, अब उसको हमने क्या करना है, यहाँ पे लेके आना है और उसको यहाँ पे पुट कर देना। सिंपल सा फंडा है, मतलब यहाँ पे बिट जो है वो वेस्ट नहीं हो रही, उसको हमने यहाँ पे यूज कर लिया। और अगर हम बात करें लेफ्ट शिफ्ट की, तो लेफ्ट में क्या है, लेफ्ट में बिल्कुल इसका उल्टा हमने यहाँ पे करना है। Let's say हमारे पास डेटा है one zero one zero zero one zero one. अब अगर मुझे rotate left करना है तो कैसे करेंगे, सिंपल जैसे हम नॉर्मल करते हैं, जैसे हम नॉर्मल लेफ्ट शिफ्ट करते हैं वैसे ही हमें करना है कि सिंपल यहां पे मेरे पास आ जाएगा जीरो, यहां पे आ जाएगा वन, यहां पे आ जाएगी जीरो, यहां पे आ जाएगी जीरो, यहां पे आ जाएगा वन, यहां पे आ जाएगी जीरो, यहां पे आ जाएगा वन, जैसे लेफ्ट में। लेकिन ये वाली बिट, ये जो वन हम पहले वेस्ट कर देते थे, अब इसको हमने क्या करना है, इसको हमने लास्ट में लगा देना। मतलब ये जो है वो हमारा नया वाला जो rotate left और rotate right इस तरीके से यहाँ पे काम करता है। Then last आता है हमारे पास rotate right through carry. इसमें क्या है, हमारे पास एक कैरी बिट हमने एक्स्ट्रा लेनी है। कैरी बिट का मतलब है यहाँ पे let's say कि हमारे पास जो डेटा है वो इस तरीके से है, एट बिट रजिस्टर है, और डेटा है उसमें one zero zero one zero one one zero, इस तरीके से हमारे पास डेटा है। अब इसके साथ साथ हमारे पास यहाँ पे क्या है, एक एक्स्ट्रा कैरी, मींस आपका जो अब रजिस्टर है एक तरह से आठ बिट की बजाय नौ बिट का हो गया, और उस कैरी में जो भी डेटा है, let's say carry में अगर डेटा है वन, वन भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, बस आपको अब सेम ऑपरेशन परफॉर्म करना है लेकिन कैरी को साथ में लेके। मतलब राइट अगर शिफ्ट करना है तो राइट शिफ्ट करने का मतलब है सिंपल, यहां पे आप पहले जगह बना लो इसकी, one two three four five six seven. अब आपको करना क्या है, राइट करना है, rotate right. ये जो सेम था rotate right but through carry, अब कैरी को भी कंसीडर करना है, ये वाली जो आपकी कैरी है, तो ये वाला जो वन है वो कहां पे आ गया, यहां आ गया, ये वन यहां आ गया, ये जीरो यहां आ गई, ये यहां आ गया, ये वन यहां, जीरो वन वन। अब करना क्या है, ये जो बाकी, ये जो लास्ट वाली जीरो बची, जो एल एस बी बिट बची, ये कहां पे आ जाएगी, घूम के ये आ जाएगी आपकी यहां पे। This is what the rotate right through carry. और अगर इसका हम उल्टा देखें कि अगर हमें यहाँ पे लेफ्ट करना है तो अगेन आपको कैरी को साथ में लेके ही चलना है। मतलब कहने का कि सिंपल है, पहले आपके पास आठ की बजाय अब आपके पास यहाँ पे नौ बिट्स हो गई। तो यहाँ पे मेरे पास जो भी डेटा है one two three four five six seven, yes, तो हमारे पास लेट से यही डेटा है। इस डेटा को अगर हमने मूव करना है लेफ्ट की तरफ, या इस वाले डेटा को ले लेते हैं हम, अदरवाइज आपको यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाएगी। लेट से इस वाले डेटा को हमने लेफ्ट में मूव करना है तो होगा क्या, ये जीरो लेफ्ट में मूव हो जाएगी, तो यानी यहां से बाहर हो जाएगी। बाहर का मतलब है ये बिल्कुल बैक में चली जाएगी, मतलब यहाँ पे जीरो बन जाएगी। और उसके अलावा ये वाली जीरो होगी तो ये यहाँ पे क्या आ गया वन, ये यहाँ पे आ जाएगा वन, ये यहाँ पे आ गई जीरो, यहाँ पे आ गई जीरो, यहाँ पे आ गया वन, ये आ गया यहाँ पे जीरो, ये आ गया आपका वन, ये आ गया यहाँ पे वन, मतलब सेम बन गया क्योंकि हमने पहले उसको राइट शिफ्ट किया, अब हमने लेफ्ट किया, तो ये देखो दोनों यहाँ पे सेम आ गया। मतलब कहने का सिंपल यही है कि कैरी को भी आपको कंसीडर करना है। So these are the major shift instructions. तो उनमें से जो सबसे ज्यादा यूज करते हैं हम सी लैंग्वेज में भी, सी प्लस प्लस में बिट वाइज शिफ्टिंग है, बिट वाइज shift left है, राइट है, तो वो जनरली हम लॉजिकल के केस में या अर्थमेटिक में हम ज्यादा यूज करते हैं। और यहाँ पे एक लास्ट पॉइंट मैं और बताना चाहता हूं कि ये जो इंस्ट्रक्शन का फॉर्मेट होगा, जनरली हमारे पास जो इंस्ट्रक्शन होती है, इंस्ट्रक्शन के फॉर्मेट में हमारे पास एड्रेसिंग मोड होता है, एड्रेसिंग मोड के साथ हमारे पास यहाँ पे अप कोड होता है और होता है हमारे पास यहाँ पे ऑपरेंड, कि हमने एड्रेसिंग मोड मतलब डेटा कहां से उठाना है, एड्रेसिंग मोड कौन सी है, ऑप कोड मतलब कि करना क्या है, ऑपरेशन जो डिकोड करने के बाद हमें पता लगता है, और ऑपरेंड मतलब कि काम किसके ऊपर करना है, वो जो पॉइंट है, वो जो डेटा है वो कहां पे पड़ा है। तो इसमें हमारे पास अगर हम बात करें शिफ्ट की, तो शिफ्ट में हमारे पास एक्स्ट्रा चीजें हैं, वो क्या है, एड्रेसिंग मोड तो हमारे पास है ही, ऑप कोड भी हमारे पास है। हमें यहाँ पे ऑप कोड में ये भी बताना पड़ेगा कि शिफ्ट कौन सा है, मतलब टाइप ऑफ शिफ्ट क्या है, shift left है, shift right है, क्या है। ऑपकोड से पता लग गया कि ये शिफ्ट ऑपरेशन है, लेकिन उसकी टाइप भी बतानी पड़ेगी और उसके साथ साथ काउंट भी बताना पड़ेगा कि आपको कितनी बार परफॉर्म करना है राइट शिफ्ट या लेफ्ट शिफ्ट, कितनी बार आपको बिट्स को लेफ्ट में मूव करना है, राइट में करना है। तो यहाँ पे नियर अबाउट फाइव जो है वो स्पेसेस है, फाइव स्लॉट्स हैं इंस्ट्रक्शन के अंदर। So this is all about and this is more than enough कि आपके शिफ्ट इंस्ट्रक्शन में कौन कौन सी आती हैं और क्या कॉन्सेप्ट है। Thank you.